हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम क्लास फोर्थ की evs की worksheet नंबर 27 बी करेंगे। डेट है 22 जुलाई 2021। worksheet आपकी टेक्स्ट बुक लुकिंग अराउंड से ली गई है, जिसका यूनिट है 11 द वैली ऑफ फ्लावर्स। तो शुरू करने से पहले worksheet को प्लीज़ हमारे चैनल Mindboostingclasses को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए शुरू करते हैं worksheet. नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा है कि आप सभी स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे, अपने घर में होंगे और एकदम हेल्थी होंगे। बच्चों, हमने अपने पिछली कार्यपत्रिका में फूलों और उनके अनेक कार्यों के बारे में जाना। आपने अपने आसपास बहुत से फूल देखे होंगे, लेकिन क्या आपने कभी ध्यान दिया है कि सभी फूल पेड़ों पर नहीं खिलते? कुछ फूल झाड़ियों, बेलों पर और जल में भी खिलते हैं। तो जल में देखिए कमल का फूल खिलता है। ज़रूरी थोड़ी ना है कि हर फूल पेड़ों पर ही खिले। कुछ फूल ऐसे भी होते हैं जो झाड़ियों में खिलते हैं, कुछ बेलों पर खिलते हैं और कुछ जल में। तो ऐसे फूलों के बारे में हम पढ़ेंगे। देखिए ये पेड़ है, ये होती हैं हमारी झाड़ियाँ, ये जलीय पौधे हैं और ये बेल है। देखिए बेल इस प्रकार की होती हैं, झाड़ियाँ आपने देखी ही होंगी, पेड़ तो आपको पता ही है, और जल, जल में जो उग जाते हैं पौधे उनको हम जलीय पौधे कहते हैं। तो ऐसे ही कुछ फूलों के नाम नीचे दिए गए हैं, इन्हें पहचान कर कॉपी में लिखिए कि कौन से फूल कहाँ खिलते हैं। तो देख लेते हैं हम लोग यहाँ पर। पहला फूल है बोगनविलिया, ठीक है, बोगनविलिया। ये वाला जो फूल है वो कहाँ खिलता है? यहाँ आ जाएगा झाड़ियों पर, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट है कनेर, जिसको हम ओलियंडर बोलते हैं। ये कहाँ पर खिलता है? पेड़ पर खिलता है, ठीक है। उसके बाद है मधुमालती यानी रैंगून, ये भी बेल पर ही खिलता है, ठीक है, बेल पर आ जाएगा यहाँ पर। उसके बाद है कुमुदिनी यानी लिली वाला फ्लावर, लिली फ्लावर भी पानी में खिलता है, ठीक है, पानी जैसे कमल खिलता है वैसे ही लिली फ्लावर भी पानी में। कमल लोटस, ये तो पता ही है, कमल पानी में, ठीक है। उसके बाद कचनार का पेड़ यानी पर्पल ऑर्चिड, ये कहाँ खिलते हैं? पेड़ों पर खिलते हैं, आप पेड़ पर आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद है गुलाब, जिसको हम रोज़ कहते हैं, ये कहाँ पर खिलता है? झाड़ियों और छोटे-छोटे पौधों पर, ठीक है। ये इसका ये आंसर हो जाएगा। चमेली का फूल यानी जैस्मीन, ये खिलता है बेल पर। इस प्रकार से आप इसको कर लेंगे, ठीक है बच्चा। तो ये आप लिख लेंगे ना, देखिए तो इस प्रकार से हो गया हमारा question number first. Second question आपसे पूछा गया है, बच्चों फूलों की सुंदरता हमारे मन को बहुत अच्छी लगती है, इसलिए हम अपने घरों को सुंदर बनाने के लिए पेड़ पौधे लगाते हैं। अब आप अपने आसपास पेड़ पौधों से घिरे हुए या अपने घर में पौधों पर लगे हुए फूल का इस्तेमाल करके नीचे दिए हुए प्रश्नों के उत्तर अपनी कॉपी में लिखिए। ध्यान रहे बच्चों, आप फूलों को ना तोड़ें। तो देखिए अगर आसपास पेड़ पौधे से घिरे हुए फूल या पौधे वगैरह आपके आसपास गिरे हुए हैं, हो सकता है काफ़ी फूल गिरे हुए हों, तो उनसे आप कुछ ना कुछ कर सकते हैं। तो देखिए याद रखना है कि देखिए आपको फूल नहीं तोड़ने हैं, अगर आसपास कोई गिरा है, ठीक है, तो उन, उन्हीं का आपको इस्तेमाल करना है, आपको कभी भी फूल नहीं तोड़ने चाहिए। तो पहला क्वेश्चन क्या है? फूल का नाम लिखिए। अगर आसपास आपका कोई फूल गिरा हुआ है तो आप उसका नाम लिख दीजिए। तो फॉर एग्जांपल हो सकता है गुलाब हो आपके आसपास, तो हमने गुलाब लिख दिया। सेकंड है, क्या उस फूल के साथ पत्तियाँ भी हैं? हाँ बिल्कुल हैं। अगर नहीं होंगी तो नहीं लिख दीजिएगा। तीसरा, क्या उस फूल की पंखुड़ियाँ आपस में जुड़ी हुई हैं? नहीं। ठीक है। उसके बाद, यह फूल किस जगह खिलता है? तो हमें पता है गुलाब कहाँ पर खिलता है, झाड़ी में। तो झाड़ी पर आप लोग टिक लगा लेंगे। प्रश्न नंबर पाँच है, फूल किस रंग का है और उसकी खुशबू कैसी है? तो जो फूल गिरा हुआ है आपके आसपास वो उसका रंग कैसा है और उसकी खुशबू कैसी है? तो इसका उत्तर ध्यान रखिए, अभी मैं इसी फिफ्थ वाले क्वेश्चन का उत्तर करवाने जा रही हूँ। तो फिफ्थ वाले क्वेश्चन का आंसर है, ये देखिए, ये है इसका आंसर। ये लाल रंग का है और इसकी भीनी भीनी खुशबू है। यहाँ पर यही तो पूछा गया है ना कि फूल किस रंग का है और उसकी खुशबू कैसी है। तो उत्तर आ जाएगा ये लाल रंग का है और इसकी भीनी भीनी खुशबू है। क्योंकि हम गुलाब की बात कर रहे हैं, गुलाब हमेशा मतलब अलग-अलग प्रकार के होते हैं, कोई पिंक कलर का होता है, कोई लाल रंग का होता है, लेकिन जो आसपास गिरा है वो लाल रंग का है, इसलिए हमने लाल लिखा और इसकी भीनी भीनी खुशबू है ये लिखा। तो उत्तर आपने लिख लिया होगा। अब हम प्रश्न छः देख लेते हैं। फूल के खिलने का समय अवधि क्या है? जो फूल है उसके खिलने का कौन सा समय है? तो उत्तर छः आ जाएगा, चार पाँच दिन, अक्टूबर मार्च। ठीक है, ये आप इसका उत्तर लिख लेंगे, अक्टूबर या मार्च के महीने में। सातवां प्रश्न है, क्या यह फूल किसी काम में लाया जाता है? तो हाँ बिल्कुल, गुलाब जल बनता है इससे। तो सातवें प्रश्न का उत्तर है हाँ, ये सजावट में और गुलाब जल आदि को बनाने में काम आता है। ठीक है, इस प्रकार से इसका आंसर आप लोग लिख लेंगे। देख लीजिए आप एक बार। ठीक है, इन, इन सब का आंसर लिख लिया ना। सेवन्थ वाले का आंसर है ये सजावट में और गुलाब जल आदि बनाने में काम आता है। आठवां प्रश्न आपसे पूछा गया है, उस फूल का चित्र, उस फूल का चित्र अपनी कॉपी में बनाएं। अब देखिए आसपास आपका गुलाब का फूल गिरा हुआ है, तो गुलाब के फूल का चित्र कॉपी में बनाना है। देखिए मैंने आपके लिए चित्र भी बनाया है, देखिए कितना सुंदर है ना ये। तो देखिए ये गुलाब का चित्र है, इस प्रकार से गुलाब होता है। आप इसको बना लेंगे, बहुत सिंपल है, है ना। इस तरीके से ऐसे ऐसे कर कर ऐसे ऐसे पंखुड़ी निकाल कर आपको ईजिली ये बना देना है। तो ये आप ड्रॉ, ड्रॉ कर लेंगे, या आसपास अगर कोई और फूल गिरा हो तो उसका आप फोटो यहाँ पर बना लेंगे, ड्रॉ कर लेंगे उसको। ठीक है, अब अगला देखिए, यहाँ पर प्रश्न तीन देखते हैं, लेकिन उससे पहले देखिए जो हमारा चैनल Mind Boosting Classes है ना, इस पर हम हर महीने के लास्ट वीक में कंपटीशन या फिर क्विज करवाते हैं। लेकिन अब से हमने एक नया चैनल खोला है Mind Boosting Competition नाम का। अब से जितने भी कंपटीशन होंगे, जितने भी क्विजेज होंगे, वो हमारे नए चैनल पर ही होंगे, Mind Boosting Competition। और सुनिए, हम अभी एक और नया कंपटीशन करवाने वाले हैं, टैलेंट कंपटीशन। ठीक है, अगर आप इसमें पार्टिसिपेट लेना चाहते हैं, और देखिए हमारे सारे कंपटीशन फ्री होते हैं, उनकी कोई भी फ़ी नहीं होती, सारे के सारे फ्री होते हैं और साथ ही साथ उनमें आपको प्राइजेस और सरप्राइज़ गिफ्ट भी मिलते हैं। तो देखिए अगर आपको टैलेंट कंपटीशन में पार्टिसिपेट लेना है, वैसे हम उसे करवाने वाले हैं और उसके बारे में अगर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन में है, डिस्क्रिप्शन में जाकर आप वीडियो ज़रूर देखिएगा और टैलेंट कंपटीशन के बारे में जानिएगा। तो आइए अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं अपना। तो यहाँ पर है, नीचे दी गई कविता के द्वारा फूलों के जीवन के बारे में बताया गया है। कविता को पढ़कर फूलों की विशेषताओं को अपनी कॉपी में लिखिए। तो कविता में देखिए आपको ना किसके बारे में बताया गया है, पूरे फूल का जीवन है। अब इसको पढ़ेंगे हम और इसकी विशेषताएं लिखेंगे। नन्ही कली से खिलता हूँ, खिल के फूल में बनता हूँ, मेरे साथ पत्तियाँ भी लहराती हैं, तितलियाँ मुझ पर बैठ गुनगुनाती हैं, बहुत से कीड़ों को खाना देता हूँ, फिर भी अपनी खुशबू से सबको महकाता हूँ, हमें देख आप मुस्कुराते हो, फिर हमें तोड़कर दुखी कर जाते हो। तो इस प्रकार से आपकी पोयम है। देखिए सही बात कही गई है, पहले तो हम खुशबू से बहुत ज़्यादा प्रसन्न हो जाते हैं, उसके बाद उसे तोड़ देते हैं, हमें तोड़ना नहीं चाहिए, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या क्या विशेषताएं हैं फूल की। सबसे पहला इसकी पत्तियाँ, इसकी पत्तियाँ भी होती हैं। और देखिए तितलियों, तितलियाँ यहाँ पर मैं ना अंडरलाइन करती जाती हूँ। आप सबसे पहले क्या लिखेंगे, फूलों की विशेषताएं, ये आप डालेंगे। उसके बाद आप लिखेंगे फूलों की क्या क्या विशेषताएं हैं। पत्तियाँ, पत्तियाँ भी लहराती हैं फूल की, ठीक है। तो पत्तियाँ उसकी एक विशेषता है कि उसके साथ पत्तियाँ होती हैं, या फिर आप इसको छोड़िए, आप कुछ और लिख सकते हैं। तितलियाँ, तितलियाँ मुझ पर बैठ गुनगुनाती हैं। देखिए तितलियों के लिए ये एक बहुत ही अच्छा क्या है, तितलियाँ इससे रस लेती हैं फूलों से, तो तितलियाँ बैठ गुनगुनाती हैं, ये पहली विशेषता हो गई। कीड़ों को खाना, कीड़ों को खाना ये दूसरी विशेषता हो गई आपकी, ठीक है। उसके बाद खुशबू, ये तीसरी विशेषता हो गई, खुशबू, ठीक है। जो मैं अंडरलाइन करती जा रही हूँ ना रेड कलर में, आप बस उतना उतना लिखिएगा। जैसे पहला, पहला आप क्या लिख लेंगे बच्चा, देखिए आप समझने की, आप समझिएगा इसको, ठीक है। फर्स्ट आपको लिखना है तितलियां मुझ पर बैठ गुनगुनाती हैं। सेकंड आपको लिखना है सेकंड नंबर का कीड़ों को खाना, तीसरा खुशबू, ठीक है। उसके बाद बस इतनी आप लिख सकते हैं, या तो आप कुछ और भी लिख सकते हैं, जैसे के लिए फूल बहुत सुंदर होते हैं, अलग अलग प्रकार के होते हैं, ठीक है। सुंदरता, सुंदरता एक लिख सकते हैं, सुंदरता, ठीक है। उसके बाद रंग, ये भी अलग अलग प्रकार के रंग होते हैं ना, काफ़ी विशेषताएं होती हैं। देखिए उन्हें देखकर आप मुस्कुरा जाते हैं, तो ये भी एक विशेषता है उनकी, बहुत सुंदर है वो। तो बहुत सारी विशेषताएं, इसको आप लिख लीजिएगा अपनी कॉपी में, ठीक है। तो अब देखते हैं हम अगला प्रश्न। फूलों के विभिन्न भागों को दर्शाते हुए एक पौधे का चित्र नीचे दिया गया है। फूलों के सही भागों को पहचान कर अपनी कॉपी में लिखिए। तो ये आपका सूरजमुखी का चित्र है। आपको क्या करना है, सूरजमुखी का चित्र अपनी कॉपी में बनाना है और उसके जितने भी भाग होते हैं, हिस्से होते हैं, पार्ट्स होते हैं, उनको आपको लगाना है, मतलब बताना है कि कौन सा पार्ट क्या नाम है उसका। तो जैसे बीच में सूरजमुखी के बीच में जो गोल गोल सा होता है ये इसका बीज होता है, ठीक है, बीज लिख लेंगे। ये साइड साइड में इसकी पंखुड़ी हैं तो पंखुड़ी लिख देते हैं। ये बीच में इसका तना है, ये इसके पत्ते हैं और ये जो है ये इसकी जड़ है। तो इस प्रकार से आप इसको लेबल कर लेंगे आराम से, अच्छी तरीके से अपनी कॉपी में नीटली इसको लिखेंगे। तो आज की worksheet में हमने काफ़ी कुछ सीखा है बच्चों, और worksheet फिनिश होती है हमारी, कैसी लगी ज़रूर बताइए। और देखिए आप चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, मुझे सब पता चल रहा है आप देखकर चले जाते हैं, सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए बच्चों, ठीक है। फ्री है सब्सक्राइब करना भी, तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन को ऑन कीजिए, ठीक है। Thank you.